फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Ankit lecture 2 पर। हमारा आज का लेक्चर रहेगा निर्देशांक रूपांतरण के अंदर स्थानांतरित निर्देश तंत्रों के लिए रूपांतरण समीकरण का डेरिवेशन हल करना है। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो हमें दिया हुआ स्थानांतरित निर्देश तंत्रों के लिए रूपांतरण समीकरण ज्ञात करना है। तो स्थानांतरित निर्देश तंत्र होते क्या हैं, आपको उनके बारे में पता होना चाहिए। स्थानांतरित नाम से ही पता चल रहा है कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना स्थानांतरण कराता है। उनके बारे में हमें रूपांतरण समीकरण निकालना है। तो चलिए सबसे पहले हम स्थानांतरित निर्देश तंत्र बनाते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने वाला निर्देश तंत्र। तो देखिए सबसे पहले मैं कोई एक निर्देश तंत्र ले लेता हूँ। ये कोई निर्देश तंत्र है, ये कोई निर्देश तंत्र एस है, ये वाई, ये एक्स एक्स, ये वाई एक्स और ये जेड एक्स है। इसका मूल बिंदु ओ है। तो स्थानांतरित और कोई निर्देश तंत्र एस डैश है यहाँ पे, यहाँ कोई निर्देश तंत्र एस डैश है, ठीक है। इसका मूल बिंदु ओ डैश है। यहाँ कोई बिंदु पी है, हमें उसके उनके बारे में रूपांतरण समीकरण निकालना है, यानी बिंदु पी के लिए रूपांतरण समीकरण निकालना है। तो बिंदु पी से एस निर्देश तंत्र के लिए स्थिति सदिश क्या होगा, यानी आर वन वेक्टर मान लेते हैं इसे, आर वन वेक्टर है एस निर्देश तंत्र के लिए, और एस डैश के लिए क्या है, इसका मूल बिंदु ओ डैश है, तो इसके सापेक्ष इसका स्थिति सदिश आर डैश वेक्टर मान लेते हैं। और मान लेते हैं कि इसने ओ से ओ डैश की दूरी यानी स्थानांतरित किया है, यानी चलकर गया है, तो इसे एक बार के लिए मैं are note से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। और ये हमारा आर वेक्टर है, ये हमारा कंफ्यूज हो जाएगा आर वन, आर डैश और आर वन के अंदर, तो हम एक बार सिंपल ही आर वेक्टर मान लेते हैं। तो चलिए अब हमें क्या करना है, देखिए अब हमें इनके बारे में रूपांतरण समीकरण निकालना है। तो चलिए निकालते हैं। त्रिभुज ओ पी ओ डैश से, यानी मैं इस प्रकार लिख देता हूँ, त्रिभुज ओ ओ डैश पी वन से क्या होगा, देखो त्रिभुज ओ ओ पी वन से क्या होगा, देखो मैं लिख सकता हूँ त्रिभुज नियम से ओ पी वन ओ पी वन वेक्टर बराबर होगा ओ ओ डैश वेक्टर के plus O dash P one के वेक्टर के। तो यहाँ से मैं इनकी वैल्यू रख देता हूँ। ओ पी वन वेक्टर क्या है, आर वेक्टर है, और ओ ओ डैश वेक्टर क्या है, are not vector है, और plus O P one vector क्या है, आर डैश वेक्टर है। तो अब यहाँ से मैं आर डैश हमें क्या स्थिति निकालनी है उनकी, तो सबसे पहले पोजीशन वेक्टर निकालना है। पोजीशन वेक्टर आर डैश का मान मैं आर डैश की वैल्यू निकालता हूँ। आर डैश की वैल्यू क्या है, यहाँ से आर डैश को की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से R vector minus R naught vector. इस इक्वेशन नंबर एक लिख देते हैं। अब देखो हमने पोजीशन वेक्टर निकाल लिया है स्थानांतरित निर्देश तंत्रों के लिए। अब हमें इनकी समय टी के सापेक्ष अवकलन करा देती हैं। तो चलिए समय टी के सापेक्ष इनका अवकलन करा देते हैं। समय टी के सापेक्ष अवकलन कराने पर अवकलन कराने पर तो चलिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट का समय टी के सापेक्ष अवकलन कराते हैं। क्या होगा, मैं सीधे लिख देता हूँ कि D R dash vector upon D T बराबर D R vector upon D T minus D R naught vector बटा डी टी। तो यहाँ से देखो कि D R dash vector D T को वेक्टर क्या लिख सकता हूँ मैं, आपको पता है एक बार अवकलन कराने से किसका किसकी वैल्यू आ जाएगी, वी यानी वेग की वैल्यू आ जाएगी। तो मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, यानी वी को मैं वेग को यानी वी डैश से लिखो तो वी डैश लिख दो, मैं एक बार वी डैश लिख देता हूँ। तो चलो कि वी डैश बराबर होगा D R D T V minus, अब देखो यहाँ से D R naught D T, R naught देखो हमारा क्या है, are not ओ और ओ डैश से चलकर गया स्थानांतरित, ये नियत वेग से चल रहा है। देखो निर्देश तंत्र है वो हमारा नियत वेग से ओ से ओ डैश की तरफ चला है, तो ये एक कांस्टेंट राशि है। यानी अगर हम किसी भी कांस्टेंट राशि की राशि का अवकलन करते हैं तो उसका अवकलन जीरो आता है। तो इसका मतलब D R naught upon D T क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा जीरो के। तो यहाँ से वी डैश बराबर होगा वी के। तो हम इस प्रकार कह सकते हैं कि स्थानांतरित निर्देश तंत्र में एस डैश में कण की स्थिति भिन्न प्रेक्षित होती है, परंतु उनका वेग और त्वरण निर्देश तंत्र के एस और एस डैश के मानों के समान ही प्राप्त होता है। तो इस प्रकार हम स्थानांतरित निर्देश तंत्रों के लिए रूपांतरण समीकरण निकाल चुके हैं। अगर आपको हमारा आज का लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना।